नमस्कार दोस्तों, मेरे palm reading चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज पैंतीस वर्ष की महिला के पाम का एनालिसिस करेंगे, इनके सवालों का जवाब करेंगे। तो सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनेंगे, फिर एक एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। इनका क्वेश्चन इस प्रकार है, वर्तमान समय में ये नौकरी में है, विशेष कोई परेशानी इनकी ज़िंदगी पर करियर के रिगार्डिंग तो नहीं है, लेकिन आगे ग्रोथ को लेके ये जानना चाहती हैं और आगे की ज़िंदगी कैसी रहेगी, संतान प्राप्ति के क्या योग हैं और आगे वैवाहिक जीवन कैसा चलेगा, इन सारे विषयों पर इनको जानना है। तो निश्चिंत रहिए, आपके सारे ही क्वेश्चंस पर हम विचार करेंगे। उससे पहले आपकी बहुत सी पॉजिटिव अवस्थाएँ आपके हाथ पर है और एक तो बहुत अद्भुत है जिसको लेके काफ़ी लोग कंफ्यूजन्स में रहते हैं, नाना प्रकार की वीडियोस देखी हैं लेकिन इसके डाउट्स क्लियर नहीं हुए हैं। तो मिस्टीरियस एक्स, एक्स साइन आपके हाथ पर कब और कैसा फल देता है, कब तक ये पूरा फल दे देगा, इस विषय पर लोग को बहुत ज़्यादा ही मिथ्स हैं और पता नहीं बहुत से लोग बोलते हैं ये साइन आपको करोड़ों का मालिक बनाता है, अरबों का मालिक बनाता है। तो नाना प्रकार की भ्रांति इस साइन को लेके। तो आज उसी कुछ भ्रांतियों को हम दूर करने का प्रयास करेंगे और हमारा कोशिश यही रहेगा कि एक्स साइन के रिगार्डिंग जो भी आपके मन में डाउट्स हैं वो आज क्लियर हो जाए। पहले तो देखिए ये साइन बनता कैसे और बनता कहां पर है। ये हो गया एक्स साइन, प्राय वीडियोस में दिखाया जाता है कि ये साइन आपको करोड़पति बना देगी, ये साइन आपको अरबोपति बना देगी, ये साइन मात्र पांच परसेंट लोग के हथेली पर होता है, ये साइन अद्भुत है। नो डाउट ये साइंस बहुत अद्भुत है, नो डाउट इसके बहुत ही अच्छे फल आते हैं, नो डाउट करोड़ों अरबोपति के हाथ पर ये साइन देखा जाता है, लेकिन इसका बिल्कुल भी मतलब ये नहीं है कि ये साइन आपको करोड़पति या अरबोपति बना देगा। केवल ये साइन आपको करोड़ों या अरबोपति बना देगा, इसका बिल्कुल भी ये मतलब नहीं है। तो इस चीज़ को आप समझिए, करोड़पति के हाथ पर होना और करोड़पति बनाना दो अलग तरह की ही बातें होती हैं, ये समझ पा रहे हैं ना। तो इसलिए इस साइन को लेकर विशेष मन में तकलीफ या भ्रांति पाने की आवश्यकता नहीं या भ्रांति पालने की आवश्यकता नहीं है। ये साइन बहुत अच्छा होता है, बहुत बड़े-बड़े लोगों के हाथ पर देखा जाता है, लेकिन ये अकेला एक साइन आपको करोड़ या अरबोपति नहीं बनाता। पहले इस कंफ्यूजन को दूर निकाल के आगे बात करते हैं। पहले इस कंफ्यूजन को आप दूर निकालिए, अपने मन से दूर भगाइए। ये साइन का कोई भी एक स्थिति, चाहे वो फिश हो, चाहे वो स्क्वायर हो, चाहे वो प्रोग्रेस लाइन हो, कोई भी एक स्थिति आपको करोड़पति नहीं बना सकती।
इसलिए इस चीज़ को लेके ज़्यादा चिंता करने की आवश्यकता नहीं है, ज़्यादा पैनिक होने या ज़्यादा खुश होने की आवश्यकता नहीं है। आपकी हथेली पर सम्मिलित रूप से चीज़ें अच्छी होनी चाहिए। आपकी हथेली पर और भी बहुत कंडीशंस होते हैं, वो अच्छे होने चाहिए। आपके हाथ पर प्लैनेट्स अच्छे होने चाहिए, आपके हाथ पर अच्छी भाग्य रेखा होनी चाहिए, आपके हाथ पर अच्छी सूर्य रेखा होनी चाहिए, आपके हाथ पर अच्छी जीवन रेखा होनी चाहिए। तभी समझना कि आप आगे बढ़ोगे, पैसे कमाओगे, अदरवाइज तो बहुत दिक्कत है। तो चलिए जी, ये साइन आपने देख लिया। इसके उपरांत अब फल किसको ये देता है, क्यों इसके बारे में इतनी भ्रांति है? पहले तो ये समझिए कि आप जो अपनी हथेली को देख रहे हैं, क्या वो साइन आपके हाथ पर एग्जैक्टली है? पहले तो इस साइन बनने के कुछ टर्म एंड कंडीशंस होते हैं, पहले उसको देखिए। कभी भी ऐसा साइन आपको दिखेगा ना तो ये मस्तिष्क रेखा हृदय रेखा के बीच में दिखेगा, और कभी भी ऐसा साइन दिखेगा तो समझिएगा भाग्य रेखा के साथ ही बनेगा, और भाग्य रेखा के अगर अलावा बना है तो वो स्क्वायर या क्रॉस नहीं है। स्क्वायर नहीं, वो क्रॉस नहीं है, उसको क्रॉस समझने का गलती मत करिएगा, इसका भी एक कंसेप्ट है, मैं बताऊंगा। तो कभी भी ये साइन बनेगा तो भाग्य रेखा आपकी शुरुआती दौर से चले या फिर बीच से चले या फिर प्रारंभिक से चले, एकदम प्रारंभिक से, पूर्णतः प्रारंभिक से। अगर ये कट्स आ रहा है तो समझिए ये क्रॉस है। अब इस कट्स, कट्स में भी टर्म एंड कंडीशंस है। मान लिया जाए आपकी भाग्य रेखा ऐसी है, अगर ये कट्स एकदम यहां से आई है तो फिर ये क्रॉस नहीं माना जाएगा। अगर ये कट्स यहीं तक रह गई, यहीं तक, तो ये क्रॉस नहीं माना जाएगा। तो इसका टर्म एंड कंडीशन ये है कि ये क्रॉस यहां से चल के ऐसे आना चाहिए और ये यहां से चल के, इसके ना तो कोई लाइंस आगे हो, ना ये लाइंस आगे बढ़े, ना ये बढ़े, ना ये बढ़े, चारों में से कोई भी लाइंस आगे नहीं बढ़ने चाहिए, नहीं तो इसके बहुत ही अच्छे फल जिंदगी पर नहीं आते, आते ही नहीं है। फिर इसको हम नेगेटिव सेंस में लेते हैं। तो हमें पहले ये जानना जरूरी है कि क्या पॉजिटिव है और क्या नेगेटिव है। अगर कोई रेखा यहां से कट करके आएगी ना ऐसे, तो समझिएगा ये राहु रेखा का ब्रांच है। तो ये जब भी ये पूर्णता बनेगा, कंप्लीटली बनेगा, तो ये ऐसे ही बनेगा। इसी तरीके से हम इसको क्रॉस मानेंगे, इसी तरीके से हम इसको क्रॉस मानेंगे, अदरवाइज नहीं मानेंगे। उसके बाद ये ऐसे क्यों होता है? देखिए इस हाथ पर जो है, इस हाथ पर प्रॉपरली बना है, इसलिए इस विषय पर हम चर्चा कर रहे हैं। कभी भी कोई राहु रेखा आपको पॉजिटिव फल नहीं देगी, इसलिए इसको हम नहीं मानते हैं। जब भी ये बनता है एक्यूरेटली, जैसे इस हाथ पर देखो, यहां पर से गई, यहां पर से गई, यहां पर से गई, ऐसे गई, तो इसको ही हम एग्जैक्टली क्रॉस मानेंगे। ये लाइन यहां आके रुक गई है, इसको हम नहीं मानेंगे।
अब इसके फल को समझिए। इसका फल इसलिए आपके ज़िंदगी पर अच्छा होता है और ये कब तक फल देगा वो समझो। चाहे आप पुरुष का हाथ देखो, महिला का देखो, या आपकी हाइट छः फीट हो या फिर पाँच फीट हो, या वेट आपका बहुत ज़्यादा, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मतलब आपकी हाथ की बनावट कैसी भी हो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। हाइट वेट को इसलिए मैंने बताया क्योंकि ज़्यादा लंबा होगा तो हाथ लंबा होगा, ज़्यादा छोटा होगा तो हाथ छोटा होगा। ये क्रॉस जिसके भी हाथ पर होगा उसको ये अच्छा फल देगा। क्यों देगा? देखो क्या होता है ना, कहते हैं ना कि अगर हम तीन दोस्त हैं, हम ताकतवर हैं, अगर हम तीनों मिल जाए तो फिर दुनिया जीतने का ताकत रखते हैं। तो वो एक बहुत बड़ा सच है कि हम तीन दोस्त हैं और हम बहुत बली हैं, हम करोड़ों के मालिक हैं, हमारा सब दोस्त करोड़ों का मालिक है, तो हम लोग कुछ बड़ा कार्य कर सकते हैं क्योंकि हम में, हमारे में पोटेंशियल है। तो ये मुख्यतः आपके मस्तिष्क रेखा से बनता है। मस्तिष्क रेखा का एक इन्वॉल्वमेंट इसमें होता है और एक हार्ट लाइन का इन्वॉल्वमेंट होता है और एक भाग्य रेखा का इन्वॉल्वमेंट होता है। मतलब तीनों ही मुख्य रेखाओं से मिलकर ये क्रॉस बनता है, जिसको हम एक अच्छा साइन मानते हैं। अब इसलिए मानते हैं क्योंकि इसका जो बनावट है ये तीन रेखा के हिसाब में है। मतलब मस्तिष्क रेखा जो आपके माइंड के बल को दर्शाता है, आपके आपके एक्यूरेसी को दर्शाता है, आपके पोटेंशियल को दर्शाता है। हृदय रेखा आपके इमोशंस को दर्शाता है, कहीं ना कहीं आपके व्यक्तित्व को भी दर्शाता है। भाग्य रेखा आपके भाग्य को, धन आगमन को दर्शाता है। तो मतलब अगर आप मस्तिष्क से पूर्ण रहेंगे, हृदय से पूर्ण रहेंगे और भाग्य से प्रबल रहेंगे तो करोड़ों क्या, ये बहुत कम अमाउंट आप करोड़ों का नाम लेके इसकी बेइज्जती करनी हो गई, आप तो अरबोपति बनोगे, बहुत कमाओगे। तो ये वाली बात है, इसीलिए इसका मेन रीजन है, इसीलिए इसके और भी कुछ टर्म एंड कंडीशंस है। और टर्म एंड कंडीशंस क्या है कि आपकी मस्तिष्क रेखा अच्छी होनी चाहिए, आपकी हृदय रेखा अच्छी होनी चाहिए। नहीं तो अगर आपकी मस्तिष्क रेखा अच्छी नहीं रहेगी तो फिर आप अगर खुद ही अशांत हैं तो क्रॉस बन जाए या फिर स्क्वायर बन जाए या फिर फिश बन जाए या ट्रायंगल बन जाए, क्या ही फल दे देगा। हृदय रेखा अच्छी होगी तो दिल के भी स्ट्रांग रहेंगी तो अच्छा फल देगा। मतलब इस हाथ पर हृदय रेखा भी मध्यम स्तरीय अच्छी है, मस्तिष्क रेखा भी अच्छी है, मतलब दोनों ही केस में इस हाथ पर अच्छा फल मिल रहा है। अब किस एज में फल देता है ये समझने वाली बात है। किसी के भी जातक के हथेली पर अगर ये क्रॉस बना होगा तो मूलतः उसी एज में उसको फल देगा। अब इसका आयु होता है छत्तीस वर्ष से। अपनी अपनी हथेली निकाल के देख लो, जो व्यक्ति चालीस साल के हैं वो ज़्यादा एनालिसिस कर पा रहे होंगे। तो जो व्यक्ति चालीस साल के हैं या जो पैंतालीस साल के हैं, जो पचास साल के हैं, उनकी ज़िंदगी सर्टन पैंतीस वर्ष के बाद बदल गई होगी, अगर ऐसी अवस्था होगी तो। अब वो डिपेंड करता है कि आपकी भाग्य रेखा कितनी ज़्यादा पावरफुल है, उस हिसाब से समय बदलता है। लेकिन ज़रूर इतना समय बदला होगा कि आप पॉजिटिव वे में अपनी ज़िंदगी को फील कर पा रहे होंगे और अपनी इच्छाओं की पूर्ति कर पा रहे होंगे। अगर आपकी भाग्य रेखा अच्छी होगी तो बहुत जल्दी कर पा रहे होंगे, अगर आपकी भाग्य रेखा मध्यम स्तरीय होगी थोड़ा लेट से कर पा रहे होंगे।
मतलब आपकी ज़िंदगी में एक स्मूथनेस होगा जो 36 वर्ष के बाद आपको देखने को मिला होगा, और वो बहुत खतरनाक अमाउंट में। तो ये होती है प्रॉपर क्रॉस साइड के मतलब इतना एलोबरेशन में आज तक आपने कहीं कोई वीडियो नहीं देखी होगी। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दो। अभी इनके हाथ पर यह अवस्था थी तभी मैंने बहुत ही अच्छे तरीके से आपको समझा दिया, और इनके लिए भी मैं बता रहा हूँ कि आपकी ये बहुत अच्छी पॉजिटिव चीज़ें हैं जिसका पूर्णतः मतलब मैंने आपको समझा दिया। अब आपकी ज़िंदगी पर भी 36 से बहुत ही अच्छे फल देखने को मिलेंगे, लिख के रख लो आप। तो 36 वर्ष से आपकी ज़िंदगी पर अच्छे फल देखने को मिलेंगे, ज़िंदगी बेसिकली अच्छी रहेगी आपकी, आपने ज़िंदगी से बेसिकली संतुष्ट रहोगी। तो ये पहली पॉजिटिव थी। दूसरी, आपकी जीवन रेखा अच्छी है, कोई बहुत अच्छी प्रोग्रेस लाइन है, एकदम स्मूथ लाइफ लाइन है, और आगे भी जीवन रेखा अच्छी ही बन रही है, जहां पर से आपकी ज़िंदगी पे सुधार को दर्शाती है, ज़िंदगी पर तरक्की को दर्शाती है। हालांकि इन चीज़ों को हम कवर करेंगे। भाग्य रेखा आपकी 28 साल से सक्रिय है, मूलतः हम 30 साल से ही इसको सक्रिय अवस्था मानेंगे। 30-31 के बाद ही आपकी ज़िंदगी में ज़्यादा स्मूथनेस दिखी होगी। आगे के भी भाग्य रेखा अच्छी है, कुछ आपके सरकारी क्षेत्र से धन लाभ भी बन रहे हैं। एक बढ़िया सूर्य रेखा जो व्यक्ति को एक नौकरी प्रोफेशन में डालता है। बुध रेखा बन रही है, फिलहाल बहुत क्लियर नहीं बनी है, लेकिन बन जरूर रही है। बृहस्पति पर एक स्क्वायर है, 32 साल के बाद की जिंदगी बहुत ही अच्छी बीतती है, बहुत ही अच्छी रहती है। तो चलिए जी, इस चीज़ को आपने समझ लिया, ये आपकी पॉजिटिव चीज़ थी। अब नेगेटिव चीज़ क्या है? देखिए, नेगेटिविटी में आपकी बृहस्पति तकलीफदेह अवस्था में जो वैवाहिक जीवन में परेशानी को दर्शाती है। संतान ना होना ये भी एक परेशानी है, ये भी एक कहीं ना कहीं प्रॉब्लम्स है जो बृहस्पति को लेके है। हालांकि इसके लिए हम ज़रूर आपकी कुंडली प्रेफर करना चाहेंगे। और जो एक, एक प्रश्न था संतान सुख को लेके, ये प्रायः बहुत से लोग बहुत तरह के प्रश्न पूछते हैं, ये भी एक क्वेश्चन बहुत ज़्यादा ही मुझे काउंटर करना पड़ता है। तो देखिए, मैं लाख बार कह चुका हूं, अभी भी कह रहा हूं कि हस्तरेखा को देख के संतान सुख के विषय में बताना बहुत मुश्किल है, नामुमकिन है। अब कुछ लोग बोलेंगे नहीं गुरुजी आप कैसी बात कर रहे हैं, मैंने बहुत सी वीडियोस देखी हैं, या मैं जानता भी हूं कि मतलब अगर ये यहाँ पर बुद्ध पर कुछ ऐसे लाइंस बने ना तो ये बेटा बेटी के इंडिकेशंस को डालता है, थंब पे कुछ लाइंस बने ना जैसे यहाँ पर, तो ये बेटा बेटी के इंडिकेशंस को डालता है। मेरी बात सुनिए और समझिए, अगर मुझे झूठ बोलना होता तो मैं भी तो ये लाइंस दिखा के झूठ बोल सकता था ना, आपको मैनिपुलेट कर सकता था। मैं तो महिलाओं का भी राइट देखता हूं क्योंकि मैं जानता हूं वो इंडिपेंडेंट है, उनका लेफ्ट क्यों देखूंगा। मैं तो उनके लिए भी एक बड़ा चेंज ला रहा हूं, जो वो उनको डाइजेस्ट करने में थोड़ी दिक्कतें होती है, लेकिन जब वो क्लैरिटी से बात को समझती है तो वो डाइजेस्ट कर पाती है। अब ये बताओ कि मुझे अगर झूठी बोलना रहता तो मैं लेफ्ट ही पाम देखता महिलाओं का भी, मुझे अगर झूठी बोलना रहता तो ये सब फालतू योग दिखा के आपको परेशान करता, मैनिपुलेट करता, लेकिन मैं ये नहीं करता हूँ। तो हाथ से ये चीज़ें नहीं पता चलता। अब तुक्का मारने वाली बात है तो हमारी तुक्का भी इतना सटीक होगा ना कि मैं सही ही बता दूंगा, लेकिन हम वो कार्य नहीं करना चाहेंगे।
क्योंकि आप लोग को सही जानकारी मिले, एक लॉजिकल सेंस में जानकारी मिले, हम वैसा उद्देश्य लेकर ये कार्य कर रहे हैं। हम बिल्कुल भी आपको मैनिपुलेट या बिल्कुल भी आपको दुविधा या बिल्कुल भी आपको असमंजस में नहीं रखना चाहेंगे। इसी वजह से हम इन चीज़ों का टिप्पणी नहीं करना उचित समझते हैं। तो इसके लिए हमें बहुत ज़रूरी है कि हम कुंडली को देखें अच्छे तरीके से, पति पत्नी दोनों के पक्ष को देख के ही ये चीज़ें बताई जाती हैं। कुंडली के बाद हाथ से बिल्कुल भी पता नहीं चलता। तो ये क्वेश्चंस मैं नहीं आंसर कर पाऊंगा। तो ये चीज़ें आपने समझ ली। एक नेगेटिव चीज़ थी, हम एक मूल रूप से आपको दर्शा सकते हैं, जैसे वैवाहिक जीवन में दिक्कत। तो वैवाहिक जीवन में दिक्कत ये कोई ज़रूरी नहीं है कि आपकी कला कचकच होगी तभी वो दिक्कत मानी जाएगी। ये कोई ज़रूरी नहीं है कि आपकी शादी ना होगी तभी वो दिक्कत मानी जाएगी। ये भी ज़रूरी है ना कि अगर आपका संतान नहीं होता है, आप उसके लिए परेशान रहते हो, तो वो भी एक दिक्कत है। तो ये बृहस्पति मूलतः दर्शाती है। इसके लिए हमें बृहस्पति की अवस्था को देखना पड़ेगा। इसके उपरांत कुछ उपाय करने के बाद बहुत लोगों की ज़िंदगी पर फलित भी हो जाता है। ऐसा नहीं है कि फलित नहीं होता। जो भी इनकी समस्याएं चल रही हैं, चाहे वो संतान प्राप्ति में हो या फिर वैवाहिक जीवन में हो। तो ये इनके क्वेश्चंस थे। बाकी इनके एक और क्वेश्चंस थे, आगे की ज़िंदगी कैसी रहेगी, हम उस विषय पर भी डिस्कशन करना चाहेंगे। जैसे देखिए, बचपन से प्रगति के योग थे, काफ़ी इंडिपेंडेंट थी। 18 वर्ष से ये लोग कहीं ना कहीं अर्निंग्स की तरफ ध्यान देने लगते हैं। उसके पहले एजुकेशन वगैरह पूरा करते हैं। कुछ मानसिक दबाव था जो बचपन के आयु में मुझे दिखा था, अठारह उन्नीसवें साल की आयु तक। हालांकि इक्कीसवें साल से प्रगति के योग थे, बाईसवें में भी थे आपकी, फिर तेईसवें में भी थी, फिर एक चौबीसवें में भी थी, लेकिन एक बड़ी तरक्की आपके इकतीसवें वर्ष में थी। थर्टी वन ईयर्स में एक बड़ी तरक्की आपकी ज़िंदगी पर दिखी, फिर थर्टी फोर ईयर्स में भी है, थर्टी फाइव में भी है, थर्टी सिक्स में एक दिक्कत है, थर्टी सेवन में भी है, थर्टी एट में भी, थर्टी नाइन में भी है। ये हल्का सा प्रॉब्लम है, थर्टी नाइन में नॉर्मल है, फोर्टी में भी है, फोर्टी टू में भी है, फोर्टी फाइव में भी है, फोर्टी सेवन में भी है, फोर्टी एट, फोर्टी नाइन में भी है। एक फिफ्टी थ्री ईयर्स में बड़ी तरक्की आपकी ज़िंदगी पर है, फिफ्टी फोर में, फिफ्टी सिक्स में आगे भी आपकी ज़िंदगी पर ट्रायंगल्स बने हैं जो आपकी प्रॉपर्टी का सुख को दर्शाते हैं। फिफ्टी सिक्स के बाद भी अच्छी है, सेवेंटी टू, सेवेंटी फाइव ईयर्स तक, सेवेंटी फाइव के बाद भी जीवन रेखा अच्छी है। मतलब लाइफ आपकी काफ़ी स्मूथ है, जो कि आपकी हथेलियों में पूर्णता बता रही है, जहां पर से विशेष तकलीफ आपकी हथेलियों में नहीं दिखा रही है, जहां पर से राहु रेखा नहीं है, जहां पर से आपकी लाइफ लाइन पर प्रोग्रेस लाइन कंटिन्यू बेसिस पर बने, ये सब एक बहुत पॉजिटिव अवस्था है जहां पर से व्यक्ति की ज़िंदगी अच्छी रहती है, बहुत ही स्मूथ रहती है। जातक को ज़्यादा विशेषकर परेशानी नहीं देखनी पड़ती है। अब और भी किसी वजह से परेशानी हो जाए, पारिवारिक मामले में हो जाए, तो वो एक अलग मैटर है, लेकिन विशेषकर ऐसे जातकों को परेशानी नहीं देखनी पड़ती है। तो ये इनके पॉजिटिव, नेगेटिव और इनके प्रश्न थे। अभी इनके हथेली का हम पूरा पूरा एनालिसिस करेंगे, चीज़ों को स्पष्ट रूप से क्लियर करेंगे। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है, देखे, सीखे, समझे।
स्क्वायर पाम है। मध्यम एज के बाद ऐसे जातक सफलता को पाते हैं, निसंदेह सफलता जिंदगी पर जरूर मिलती है। प्लैनेट्स काफी अच्छे कंडीशन में है, जहां पर से राज्यों कारक अतिरिक्त सेवेंटी परसेंट जिंदगी काफी अच्छी बीतती है, इसमें किसी प्रकार का संदेह नहीं है। गदेदार अवस्था है, लाज मतलब महालक्ष्मी की किसी कृपा है, जब भी धन की आवश्यकता हो कहीं ना कहीं से आ जाएगा। फिर देखिए थंब, स्ट्रांग थंब, ऐसी महिलाएं की पर्सनालिटी बिल्कुल भी झुकने वाली नहीं होती। एक अधिकारी पद तक आप जरूर पहुंचती है, जबरदस्त थंब है, जबरदस्त व्यक्तित्व का परिचय करा रहा है। यह आकृति है, जब भी सपोर्ट की आवश्यकता पड़ेगी मिल जाएगी। डिजायर्स बड़े उम्दा है, पर जिंदगी को सेट करना था, फिर बहुत कुछ करना था, इसके वाली अवस्था थी आपके हाथ पर। ये देख लो डिजायर्स की लाइन है। सेकंड फैलेंज बहुत बड़ा है, इंसान बहुत तेज तर्राक, बहुत समझदार होते हैं और अपने वैल्यू मान सम्मान को बनाने जानते हैं, जो कि आपके हथेलियों में मूल रूप से बता रही है। तो जबरदस्त थंब है। ऐसी महिलाओं का व्यक्तित्व बहुत जबरदस्त होता है, झुकने वाली पर्सनैलिटी नहीं होती है। समझदारी के लोग काफी ज्यादा अच्छी, ऐसे जातक बहुत समझदार, अपने जिंदगी को समझदारी के तहत जीने वाले। थोड़े खर्च की स्थितियां बढ़ेंगी जिंदगी पर ना चाहते हुए भी। कुछ इंट्रोवर्ट के लाइन है, सबसे घुलते मिलती नहीं है, लेकिन मिलनसार स्वभाव है, लेकिन सबसे क्लोज नहीं होती। मिलनसार स्वभाव है, बहुत अच्छी है दिल के, दिल में किसी के लिए कोई संदेह वाली बात नहीं है, ये सब तो कंफर्म है, बहुत ज़बरदस्त है। मतलब हमेशा ही लोगों के विषय में आप अच्छा सोचते हैं, इसमें किसी प्रकार का कहीं भी कोई डाउट्स नहीं है। उसके बाद देखिए टिंड कर रही है, धार्मिक आस्था का ये परिचय कराती है। ये आपके बृहस्पति फिंगर छोटी सन की बड़ी, तो व्यक्ति बहुत गजब की हिम्मती। सैटर्न और सन की अटैचमेंट है, व्यक्ति नियमित रूप से अपना जिंदगी को जीना चाहते हैं और जीते भी हैं। बुध फिंगर बहुत बड़ी है, कम्युनिकेशन स्किल वाइज बहुत प्रबल, अपनी बातों को दूसरे के समक्ष रख पाएंगे, समझा पाएंगे, उससे अर्न भी कर पाएंगे। मतलब जिस भी जातक का कम्युनिकेशन स्किल से जुड़ा हुआ कार्य होता है ना, वो बड़ा मैनिपुलेटर होता है, वो किसी को भी बातें समझा सकता है, कन्विंस कर सकता है बहुत ही आराम से। तो बहुत ज़बरदस्त बुध फिंगर है, ये सामान्य नहीं है, असामान्य अवस्था है। मतलब ऐसे जातक बहुत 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 ज़बरदस्त कम्युनिकेशन स्किल के मालिक होते हैं। चलिए इस चीज़ को आपने समझ लिया। अभी चलिए बृहस्पति पर, ये बहुत प्रॉब्लमेटिक थी। तो प्रारंभिक समय से स्ट्रगल आपने देखा है। मूलतः तीस वर्षों के बाद की ज़िंदगी ठीक दिखी, उससे पहले कुछ धोखे वोखे में ज़िंदगी पर मिले हैं, कुछ स्क्वायर था जो आपकी कहीं ना कहीं ऑथोरिटी पोस्ट को दर्शा रही थी बत्तीसवें साल के बाद, और यहाँ पर से कुछ परोपकार के लाइंस, तो व्यक्ति सेवा भावी है, दूसरे की मदद करने के लिए हमेशा ही तत्पर रहते हैं। तो बृहस्पति अच्छा है, ज्ञानी महिला भी हैं आप, और लोगों के प्रति एक अच्छी भावना है। यहाँ पर से दबाव है तो व्यक्ति गजब के मेहनती और ज़बरदस्त फेट लाइन, घर से दूर का उन्नति, नेटिव प्लेस से दूर का उन्नति होता है, और इसको सरकारी क्षेत्र से धन लाभ के योग भी हैं। आगे आपकी भाग्य रेखा भी बड़ी शानदार है, तो भाग्य का प्रॉपर साथ मिलना इस चीज़ का ये परिचय करा रही है। यहाँ से भी भाग्य रेखा आपकी पूर्ण रूपेण बनी है, जहां से भाग्य का प्रॉपर साथ। लाइन ऑफ एजुकेशन अच्छा है, व्यक्ति बहुत समझदार, बहुत तेज तर्राक होते हैं। एक ज़बरदस्त आपकी सूर्य रेखा एक से ज़्यादा, मतलब व्यक्ति बहुत टैलेंटेड, बहुत ज़बरदस्त टैलेंटेड। आगे भी सूर्य रेखा बनी है तो ये टैलेंट का परिचय कराती है। जातक बहुत ज़्यादा ही टैलेंटेड होते हैं।
तो सूर्य रेखा अच्छी है, एक्यूरेसी अच्छी है, टैलेंट अच्छा है, चीज़ों को समझने की कैपेसिटी अच्छी है आपके अंदर। फिर एक प्रॉपर स्क्वायर साइन बनाए जहां पर से प्रॉपर्टी 36 वर्ष के बाद तो मिलेगा ही मिलेगा और जिंदगी अच्छी होगी भी। मल्टीपल प्रॉपर्टी गई हो गई, कुछ ट्रायंगल्स यहाँ भी दो दो बन गए, क्रॉस के साथ ट्रायंगल्स, क्या चाहिए। एक क्रॉस थे मिस्टीरियस क्रॉस, उसके साथ आपके दो स्क्वायर्स हैं। अब क्या चाहिए आपको? धन लाभ तो आपकी जिंदगी पर जरूर होगा, जरूर होगा। सन मरकरी बहुत जबरदस्त है, बुद्धि विवेक से कार्य करने वाली, बहुत समझदार, तेज तर्राक, ऐसी महिलाएं बहुत समझदार होती है, एक्सट्रीम। हार्ट लाइन अच्छी है, ना तो बहुत इमोशनल ना तो बहुत रूड, हल्की फुल्की इमोशन से नॉर्मल है। बाकी विष्णु योग का फॉर्मेशन रूटीन को फॉलो करने वाले, ज़बरदस्त मस्तिष्क रेखा, दिमाग की बहुत तेज, ये क्रॉस है जो प्रॉपर्टी को दर्शाता है, आगे भी प्रॉपर्टी के योग बन रहे हैं, तो 36 वर्ष के बाद प्रॉपर्टी के योग बनेंगे, आप जरूर बनाओगे, इससे पहले भी योग थे, तो ये प्रॉपर्टी आपकी फलित हुई होगी। बैलेंस बहुत अच्छा है, दिल दिमाग से बहुत तंदुरुस्त हैं आप। फिर ज़बरदस्त आपकी दोनों ही मंगल, मतलब व्यक्ति बहुत एनर्जेटिक, एनर्जी हद से ज़्यादा, किसी भी चीज़ को करने का पराक्रम हद से ज़्यादा, ज़बरदस्त पराक्रमी महिला। मंगल अच्छा आयु दीर्घायु, जल्दी किसी प्रकार के स्वास्थ्य की प्रॉब्लम नहीं होती है। ज़बरदस्त आपका चंद्रमा, कुछ यात्रा के योग है, बड़े बड़े यात्रा जिंदगी पर चलेंगे, ये सब भी यात्रा का योग है। पैसे की फ्लो बनी रहेगी, पर्सनैलिटी बड़ी ज़बरदस्त होती है और पैसे की फ्लो जिंदगी पर अच्छी रहती है, और इंसान भी बहुत अच्छे हैं। और जीवन रेखा स्पष्ट है, यहाँ से दो मुखी जीवन रेखा, आगे चल के कुछ बड़ी बड़ी यात्राएं हो सकती हैं। ज़बरदस्त शुक्र पति पक्ष से धन लाभ, और शुक्र पर लाइंस मनी मैनेजमेंट में बहुत अच्छी, कुछ स्क्वायर है जो कि प्रॉपर लग्जरी के सुख को दर्शाती है, और लग्जरी सुख के लाइंस भी बन रहे हैं, वो उसका भी सुख आपको जरूर मिलना है आपकी ज़िंदगी पर। शुक्र बढ़िया है तो ज़िंदगी अच्छी बीतती है और आराम में बीतती है। ज़बरदस्त मंगल पराक्रमी, हद से ज़्यादा मंगल रेखा अच्छी है, जीवन रेखा अच्छी है। आयु दीर्घायु, आयु को लेकर विशेष टिप्पणी नहीं की जाती, लेकिन यहाँ पर से आयु दीर्घायु है। नॉर्मल टेंशन के योग है, ज़्यादा टेंशन लेते भी नहीं ये लोग, हाँ थोड़ा ज़्यादा सोचते हैं, बट मंगल अच्छा है, पराक्रम अच्छा है, व्यक्ति चीज़ों को बहुत जल्दी समझ जाता है, लाइटली बिल्कुल भी नहीं लेता। तो मंगल अच्छा है, ऐसी महिलाएं बहुत ज़्यादा ही पराक्रमी होती हैं। फिर कुछ बुद्ध रेखा बन रही है, आगे चल के ये डेवलप करेगी तो एक बड़ा सा ग्रेटर ट्रायंगल, लेकिन फिलहाल ये बनी नहीं है, बनेगी तो इसके बहुत ही अच्छे बेनिफिट है ज़िंदगी पर। जब ये बन जाएगी तो बेनिफिट कराएगी। कुछ ट्रायंगल्स आपके हार्ट लाइन पर भी थे, कुछ मस्तिष्क रेखा पर भी थी, जो इसके नेगेटिव अवस्था को दूर कर रही थी। तो ये था इनके हथेली का पूर्णतः विश्लेषण, इनके क्वेश्चंस। आपको अगर हमारा ये वीडियो पसंद आए लाइक कर दे, कमेंट कर दे, शेयर कर दे, सब्सक्राइब कर दे। अगर आप पर्सनली मेरे हस्त रेखा दिखा के सही जानकारी पाना चाहते हैं, हमारा whatsapp number डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेके आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।